Hello everyone, इस स्टूडियो में हम बात करने वाले हैं MRPA लेने के मैंगलोर रिफाइनरी और पेट्रो केमिकल्स के स्टॉक के बारे में हैं पिछले एक साल में स्टॉक में लगबग 108 परसेंट से भी जदा रिटन देखने को मिल चुके हैं अब ही देखिए दोस्तों स्टॉक यहां से थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली है और यहां से स्टॉक उपर के और बाउंस करते हुए दिखाई दे सकता है क्योंकि एक major important support level पे आ चुका है support zone की बात करेंगे तो 195 से लेके 200 का एक major support है स्टॉक multiple time इसी level पे आने के बाद यहीं पे support ले लेकर उपर के और bounce करता हुए दिखाई दे चुका है possibility जदा ही रहे कि स्टॉक में यहीं से देजी यहीं से उपर के और bounce हमें देखने को मिल सकता है आने वाले तिनों में next important immediate resistance level की बात करेंगे तो 218 से लेके 226-225 के देखने को मिलेगे और इसको भी उपर के ब्रेक आउट करता है तो 250-260 के लेवल जल्द ही अच्यू करता हुआ स्टॉक दिखाई देख सकता है दिखिए दोस्तों सिनारियो सेकेंड की भी बात करना जरूरी है इनकेस इस support zone को break कर देता है नीचे के side में तो 180 से लेके 185 का next important support zone इसके लिए होने वाला है ठीके दोस्तों उम्मीद करता हूँ technical chart पर इस सारी दिल आपको समझ में आ चुकी होगी तो चलिए अब चलते हैं टिकर टेव विब साइट पे दोस्तों अभी तक आपने दिमेट अकॉंट ओपन नहीं किया है तो free dmatt अकॉंट ओपनिंग लिंक दिस्क्रिप्शन वॉक्स में देती है एंजल वन अपस्टॉक्स की वहां से आफ री में डिमेट अकॉंट ओपन कर सकते हैं सबसे पहदे बात कर लें है scorecard की performance average valuation high है growth low है profitability high देखने को मिल रहे जु अगर कोई stock में red flag दिखाई देता है इसको avoid करना ही बहतर होता है ठीक है तो मिड कैप company है इसका market cap 35,682 CR का देखने को मिलता है और stock में हमें high risk देखने को मिल जाता है तो यह लिए सब चेक कर लेते हैं forecast and rating analyst हमें क्या सला देते हैं buying की टो analyst हमें यहाँ पे 0% buying की सला दे रहे हैं ठीक है तो जो की negative point है पियर्स की भी बात करते हैं तो यहाँ पे हमें Reliance Industries Indian Oil Corporation याने के IOC और यहाँ पे भारत petroleum Corporation की चाथ comparison हो जाता है और price comparison की भी बात करेंगे तो sector wise particularly MRPL में ही काफी एची TG काफी एची रिडन्स देखने को मिल च चुक्त की वीडियो अगर आपको अच्छा लगाए वीडियो को जरू लाइक करिए शेयर करिए सबस्क्राइब करिए वीडियो जो है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर उपस के लिए बनाई गई है कोई पर बाइंग रिकमेंडेशन इस टुड़े में नहीं है वीडिय अगर आपको अच्छा लगए जरूर लाइक करें चलिए मिलते हैं नेक्स टूडियो में तब तक के लिए टेक केर